किसी भी प्रकार के जोडों का दर्द, जैसे घुटनों का दर्द, कमर का दर्द, गर्धन में दर्द में गरम सेख से बहुत ही आराम हो जाता है गरम सेख देने के बहुत से तरीके होते हैं जैसे पानी के सेख, गरम पानी की थहली, या फिर एलेक्टरिक हीटिंग पैड या और भी बहुत सारे घरवलू तरीके मगर इस वीडियो में मैं आपको एक लैंप के जरीए सेख देने के तरीके के बारे में बताऊँगा इस लैंप को हम इन्फरा रेड लैंप भी कहते हैं इसके जरीए दिये गए सेख से दर्द में तुरंद अराम हो जाता है और इसके द्वारा दिये गए सेख को हम इन्फरा रेड थेरापी कहते हैं तो चलिए देखते हैं इंफ्रारेड लेंप क्या होता है اور किस तरह स्तमाल किया जाता है इंफ्रारेड लेंप किसी भी प्रकार के जोडूं का दर्द में बहुत लाबकारी है जैसे कमर का दर्द, गुटनों का दर्द, गर्दन में दर्द, या फिर आपके कंधों का दर्द इंफरा-red lamp को कहां इस्तमाल करना चाहिए और कहां इस्तमाल नहीं करना चाहिए इसका पूरा ब्यूरा आपको इस किताब में मिल जाएगा इसे आप Amazon से खरीट सकते हैं जिसका link आपको नीचे description में मिल जाएगा इन्फरा रेड लैम्प दरसल एक लैम्प होता है जिसमें एक इन्फरा रेड बल्ब लगा होता है इस बल्ब से लाल रंग की रोशनी निकलती है जिसे हम इन्फरा रेड रेज कहते हैं यही infrared rays जब हमारी शरीर से टकराता है तो शरीर में उस्मा पैदा करती है यह रोस्नी सूर्य के रोस्नी के समान होता है और इसका कोई side effect भी नहीं होता मगर ध्यान रखे कि बल्ब शरीर से ना सटाए कुछ बातों का ध्यान रखकर इसे आप बड़ी आसानी से और सुरक्षित तरीके से घर में भी इस्तमाल कर सकते हैं यह lamp आप online खरीच सकते हैं Amazon से इसकी link भी मैंने नीचे description में दे दिया है तो चलिए देखते हैं इसके इस्तमाल के तरीके का आप जाब नादा के दिया है जाब का देखते हैं ऑज़ पातों का दो चलिए आप का रड़ी आसानी से घर का बातों कि अ लिदग रभ़ीज़ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दो कि यह जो याइघा पुआ कि अभी तर देयो कि अ बढ़ हhou है झाल झाल